आप इस्त्रियां इस्त्रियां अच्छी कव लगती हैं सुन्दर कव लगती हैं जब वो बहुत सारा मेकप करने तब यह जो नैचुरल है उसमें और एक तीसरा और चाहे इस्त्री हो या पुरुष हमारी सुन्दरता मेकप से नहीं हमारी इस्त्रियों की सुन्दरता मेकप से ज़्यादा, आप मेक अप करके भी इतने अच्छी नहीं लगती हो मेरी मा जितने अच्छी आप मुस्कुरआते समय लगती हो, हसते मुस्कुरआते आपके होटों पर जो natural मुस्कान है आपकी जो beauty है वो आपकी smile है आपकी सुन्दर्ता क्या है? आपकी प्रसन्यता, आप स्माइल कर रहे हैं, आप प्रसन्य हैं, ये आपकी सुन्दरता है, आप कितना भी सजलो, लेकिन आप जब हसते हैं, तो आप बहुत अच्छी लगते हैं, और विशेश, जब इस्त्रियां हसती हैं, तो उनके पती को बहुत अच्छी लगती हैं, ले से किसी मैटर में घर के मैटर में सास के ससुर के जिठानी के दिवरानी के इत्यादी तो रोती हुई बात करती हूँ रोती हुई आप ना पहले आँखों में आशु भर लेती हो और आशु भर के फिर बात करती हूँ ये ये थर्ड क्वालिटी की स्त्रिया है घर की कोई सामान्य बात हो सास ने कुछ कह दिया आपको और आप पती से बोल रहे हो का आज तुम्हारी अमा ने ये कहा है तो जो कहा है उसे पश्ट कह दो इसमें रोने की कि आप रोना इसलिए आप इसलिए रोते हैं न कि रोने पर हमारे पती को जादा और प्रभाव पड़ेगा पर वो प्रभाव उल्टा पड़ जाता है जब आप बात बात में रोती हो न तो फिर बात वही है कि जैसे छोटा सा बच्चा है आपका और वो बस रोता रहे तो आप क्या करोगी टौफी ले ले टौफी ले ले फिर भी वो रोता रहा है फिर आप क्या करेंगी खिलो ना दें खुन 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 ले इससे खेल उसे भी फेक दे फिर वो क्या कर रहा है तो वो पहले समझाता है, ऐसी बता दो, रू मत, लेगा नहीं हमें, तो रोगे सुना हमारी बात, तुम्हारी इमाने ऐसा कह दिया, मैं, तुम्हारी भावी ने ऐसा कह दिया, जिठानी जी ना, तो पती बोला ये बिना रोई भी तो तुम बता सकती थी, रोकी क्यों बोलना है अच्छा एक बार चलो सुन भी लिया पती ने कल फेर आया फेर तम सुरू परसों आया फेर तम सुरू तो पती को लगा अच्छा इसकी याद दे ये तो फेर रो अच्छे से फिर वो रुलाता है हसता हुआ बच्चा होगा तो आप उसे और गुदगुदाएंगे हसाएंगे और एक बार ध्यान रखेगा रोता हुआ कोई बच्चा होगा तो लोग उसे और चिड़ाते हैं वो और रोता है रोते हुए को प्रकृती का नियम है रोते को रुलाया जाता है और हसते को हसाया जाता है अब आप देखो कि आपको शुरुवात रोने से करनी है या हसने आप रौएंगे तो आपको रुलाया जाएगा और आप हसेंगे इसलिए सदा हैपी रहो खुश रहो आपकी बातें तो बनती बिगडती रहेंगी पर आप प्रसन्य रहो, जब आप खुश रहेंगे, तो संसार क्या प्रकृती भी आपको रुला ना पाएगी, वो भी आपको सपोर्ट करेगी आपके हसने में इसलिए हसिये जादा, रोहिये भगवान के लिए रोहिये किसके लिए, मीरा की तरह भगवान के लिए, गोपियों की तरह भगवान के लिए, हसिये जादा, रोहिये कम, लेकर आप बात बात में रोना है और माताएं तुम जितने आसु ना जिठानी दिवरानी के लिए बहाती हो मिरी मा इतने आसु तुम भगवाने के लिए बहाऊगी तुमारा कल्यान हो जाएगा इस्त्रियों को एक चीज बहुत अच्छी दी है भगवाने आसु माताएं इतनी बढ़िया होती है कि एक छण में हस सकती है और एक छण में रो सकती है ये टैलेंट केवल माताओं के पास है पुरुषों के पास नहीं है संसार का कोई पुरुष पलभर में हस नहीं सकता पलभर में रो नहीं सकता पुरुस हसेगा तो हसेगा और रोएगा तो रोएगा और लेकन इस्त्रियां चुटकी बचती हस लेंगी और चुटकी में रौने लग जाएगा कब हस लिया कब रो लिया पते नहीं चलेगा यह टैलेंट के वल इस्त्रियों में इसलिए जब तुम इश्वर ने इतना बड़िया टैलेंट दिया है तुसका मिस्यूज मत करो जो तुम पती के साथ रोरो के तुम बताती हो ना बात है यह तुमारी शक्ती का दुरुपयोग करती हो तुम रोना ही है तो इसलिए रोईए कि प्रभू कब दर्शन दोगे भगवान के लिए रोईए आपके आशू काम आएंगे यदि भगवान के लिए बहेंगे तो और ऐसी तुम बहाओगी ना मिरी मा तो ब्यार्थ जा रहे हैं तुमारे आशू हाँ या ना समझ मे आई किया समझ में आया है बात बात में रोना है आप रोती हो बात बात में सही बताओ ने थोड़ा मजबूत बनो माताएं बार-बार बात-बात मैं रोती हैं ये अच्छा नहीं लगता रोईए कोई वजह हो रोने की तो रोईए भी सास ने कुछ कह दिया हला ने अरे कह दिया ऐसमें रोने के ऐसे तो बहुत लोग कहेंगे तो किस-किस के कहने पर तुम रोने बैठोगी थोड़ा तो शक्ति लाओ अपने अंदर थोड़ा तो बरदास्त करो थोड़ा तो सहन सीलता लाओ तुम नाजुको हो इसका मतलब ये नहीं कि तुम बिल्कुल जू-जू बन जाओ इसलिए आपके पास जो रोने की शक्ति है उसे भगवान की यादों में लगाया जाए कितने लोग मेरी बात से सहमत है और कौन लोग सहमत नहीं है कितने लोग अवनीचे करो हाँ कितने लोग सहमत नहीं है पीली मैया ये लाल मैया खड़ी हो गई सहमत नहीं हो मेरी मा वह नहीं पता ही नहीं आगे क्या कठा चल रही है हम तो आए अब चली माराज हाँ तो देखो बात समझने की है समझ सको तो समझो दिल बर जानी अच्छे एक बात बतावा दुलहन विवाह के समय मंच में जैसी दिखती है क्या रियल में वैसी होती है मैया सही बताव दुलहन जैसी दिखती है विवाह में मंच में जै माला के टाइम वैसी होती है नहीं ऐसे ही पूतना थी जैसी दिखती थी वैसी है नहीं और जैसी दिख रही जैसी है वैसी थी नहीं इसलिए लड़कों को चाहिए कि अपने होने वाली पतनी को एक बार बिना मेक अप के देख लो बाद में फिर कहीं आप कनफ्यूज नहों जा यार देखने में तो यहांसा नहीं चाहिए जैसा आप दिख रहा है है न सही है न हारी बैट देखने में तो गोरी गोरी देखती है वहां पर बाद में आए और आपको बसंद ना आए और कई वार दैसा भी होता है कि जैसा बिलकुल अपोजिट चेहरा हो जाता है साधी विया हमें बिलकुल आप नैचुरल जैसे वैसे बहुत अच्छे हैं लेकिन सजने यासे करने के बाद नीला पीला मैया यहां लगा लेती है बहुत डरावना लगता है जरूरत से ज़्यादा डरावना मैया आखे कहे नीली पीली करती हो आज तक हमें समझ मनी आये माता यह आखे कहे जैसी दीय भगवान ने बढ़िया तो है अच्छा इस्त्रियों को इस्त्रिया अच्छी लगती है ऐसे में पुरुषों को अच्छा बताओ यह माता जब नीली पीली आखे करके आती है तो कितने पुरुषों को अच्छी लगती है यह मैया जवर्जस्ती उटपा रही है, पकड़ी गई मैया, अच्छी नहीं लग रही है उनको, नेली पीली है, और आप जवर्जस्ती लगा रही हो, मैया बोल रही है, उठाओ बहार, कोई पुरुस नहीं कह सकता, आप सौ पुरुसों से पूछिए, सौ के सौ पुरुस मना कर देंगे, साध एकका दुका, आपके फेवर्म बोल दे, कि तुमारी जो आखे नीली पीली होती है, उस नीली पीली आख से कोई पुरुस सहमत नहीं है, किसी पुरुस को नहीं पीली पीली, गुलाबी, कभी-कभी, तो अच्छी लगती है आपको तब, नहीं, देख लो, देख दूसरे ये हैं, भाईया, मतलब माताओं का ये जो आखों का उपर का जो नीला पीला है, किसी को, किसी पुरुस को पसंद नहीं है, लेकन फिर पता नहीं किसे पसंद है, और किस के लिए हो रहा है, इतना खर्चा ये ही नहीं समय में आ रहा है, वह शिंगार करना बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा सिंगार करो, पर जितने में अच्छा लगे, खुतना करो, इतना ओवर ना कर लो कि दाकनी पिसाचनी लगने लग जाओ, आती सरवत्र वर जयेत, सही है, अब देखो आप बूल कम रहे हैं, मैया, ठीको, चलो अच्छा है, ऐसे ही पूतना थी, बड़ा सुंदर बनके आई है, वो भगवान ने देखा, और देखते ही पूतना को आखे बंद कर ली, भगवान ने बिल्कुल नहीं देखा, क्यों, पूतना भी वो इलाल पीला करके आगी है, भगवान भी यांकर बंद कर लेते हैं, इंसानों की तो छोड़ो, भगवान ने कहा, हम नहीं देखेंगे ऐसे, अच्छे एक बाद बताओ, आप इस्त्रियां, इस्त्रियां अच्छी कव लगती हैं, सुंदर कव लगती हैं, जब वो बहुत सारा मेकप कर लें, तब यह जो नेच्छुरल है, उसमें, और एक तीसरा और, चाहे इस्त्रियां हो या पुरुष, हमारी सुंदर्ता, मेकप से नहीं, हमारी इस्त्रियों की सुंदर्ता, मेकप से ज़्यादा, आप मेकप करके भी इतने अच्छी नहीं लगती हो, हसते, मुस्कुराते, आपके होटों पर जो नेच्छुरल मुस्कान है, आपकी जो ब्यूटी है, वो आपकी स्माइल है, आपकी सुंदर्ता क्या है, आपकी प्रसन्यता, आप स्माइल कर रहे हैं, या प्रसन्यता है, यह आपकी सुंदर्ता है, आप कितना भी लेकिन आप जब हसते हैं तो आप बहुत अच्छी लगते हैं और बिसेश जब इस्त्रियां हसती हैं तो उनके पती को बहुत अच्छी लगती हैं लेकिन इस्त्रियों ने आज तक इस्त्रियां होकर भी एक चीज नहीं सीखी इस्त्रियां जब भी बात करती हैं अपने पती से किसी मैटर में घर के मैटर में सास के ससुर के जिठानी के दिवरानी के इत्या दिया तो रोती हुई बात करती हुई रोती हुई आप ना पहले आँखों में आशु भर लेती हो और आशु भर के फिर बात करती हो ये ये थर्ड क्वालिटी की स्त्रिया है घर की कोई सामान्य बात हो सास ने कुछ कह दिया आपको और आप पती से बोल रही हूँ कास तुमारी अमा ने ये कहा है तो जो कहा है उसे पश्ट कह दो इसमें रोने की कि आप रोना इसलिए आप इसलिए रोते हैं न कि रोने पर हमारे पती को ज़्यादा और प्रभाव पड़ेगा पर वो प्रभाव उल्टा पड़ जाता है जब आप बात बात में रोती हो न तो फिर बात वही है कि जैसे छोटा सा बच्चा है आपका और वो बस रोता रहे तो आप क्या करोगी टॉफी ले ले टॉफी ले ले फिर भी वो रोता रहे फिर आप क्या करेंगी खिलोने खुन-खुन-खुन-खुन-खुन ले इससे खेल उसे भी पेख दे फिर वह कहकर है तो फिर मां को क्या आती है गुश्चा फिर मां एक-दो जमाती ले अब रोत रहा और ऐसे ही पती करता है जो तुम बात-बात में रोती हो ना तो वह पहले स हो सुना हमारी बात हुछ तुम्हारी ने ऐसा कह दिया में थुम्हारी भावी ने ऐसा पहले जिटानी जीना तो पती बोला ये बिना लोई भी चो तुम बता सकती थी रोकिं क्यों बोलना अच्छा एक बार चलो शुनू भी लिया पती ने हें फिर आया फिर तुम शुरू, परसों आया फिर तुम शुरू, तो पती को लगा अच्छा, इसकी याद देए तो फिर रो अच्छे से, फिर वो रुलाता है, हसता हुआ बच्चा होगा तो आप उसे और गुद गुदाएंगे, हसाएंगे, और एक बात ध्यान रखेगा, रो रोते हुए को प्रकृती का नियम है, रोते को रुलाया जाता है और हसते को हसाया जाता है, अब आप देखो कि आपको शुरूवात रौने से करनी है या हसने, आप रौएंगे, तो आपको रुलाया जाएगा और आप हसेंगे, इसलिए सदा हैपी रहो, खुश रहो, आप आपकी बातें तो बनती बिगडती रहेंगी पर आप प्रसन रहो जब आप खुश रहेंगे तो संसार क्या प्रकृती भी आपको रुलाना पाएगी वो भी आपको सपोर्ट करेगी आपके हसने में इसलिए हसिये जादा रोईये भगवान के लिए